Hello and welcome friends, आईए देखते हैं कि Microsoft Excel पर हम semi-colon से कैसे जादू कर सकते हैं जी हाद दोस्तों semi-colon से हम जादू करेंगे और सारी चीज़े अपने आप गायब हो जाएंगे ये कैसे होगा आईए समझते हैं सबसे पहले हम Microsoft Excel को open कर लेते हैं यहाँ पर देखिए हमारे पास एक attendance sheet बनी हुई है अब इस attendance sheet में हम चीज़ों को guide up करेंगे कैसे guide up करेंगे वो समझते हैं सबसे पहले क्या करना है जिस भी चीज़ को आपको guide up करना उसका selection कर लिजे इस जो Monday से लेके और Saturday तक का present जो लगा हुआ है और absent जो लगा हुआ है इन सारे चीज़ों को हम guide up करना चाहते हैं तो कैसे guide up करेंगे एक तो यह तरीका है कि आप सारे चीज़ों को select कीजिए और यहाँ से आप text को भी green color का बना दीजिए तो अभी यह guide up हो जाएगा ठीक है लेकिन अगर किसी ने text का color red या को यह और color में कर दिया या black कर दिया तो यह सारी चीज़े display होने लगेंगी ठीक है देखिए यह white कर दिया तो यह अभी भी पता चल रहा है अगर green कर दूँगा तब display तो अभी हम क्या करेंगे इस पूरे पार्ट को select करेंगे और जिस format में यह था इसको मैं black ही कर देता हूँ यह black color में हम लेके आ जाएंगे अब क्या करना है हमें अब हमें simply right button click करना है right button जैसे ही click करेंगे यह वाला dialogue box open होगा आप देख सकते हैं इसको यहां पर आपको कहा जाना है format sales में जाना है format sales में आ गए हम यह box एक आपको display हो जाएगा सामने ठीक है आपको कहां आना है आपको आना है custom पर यहां पर custom आपको दिखाई पढ़ रहा होगा custom पर आ जाईए और यहां जो general लिखा हुआ है यहाँ पर आजाईए यहाँ पर जो भी general लिखा हुआ इसको erase कर दीजे आप backspace key दबा करके erase करिए ठीक है अब आपको क्या करना है अब आपको simply alpha numeric button L के ठीक बगल में दिया होगा colon और semicolon colon यानि double तो हमें क्या करना है semicolon लगाना है तो यहाँ पर semicolon कितने time लगाना है three time लगाना है कैसे लगाना है selection कर लिजे पहले देखिए यह part मेंने select कर रखा है इतना part और अब right click कीजिए और आजिए format sales पे और आपको custom पर रहना है और यहाँ पर press करना है three time semicolon तो मैं यहाँ पर three time semicolon press करता हूँ one two three यह three time ही करना है अगर two time करेंगे तो यह काम नहीं करेगा जैसे two time आप करेंगे तो यह काम नहीं करेगा तो इसलिए three time मैंने किया और three time करने के बाद यहाँ से okay press कर दीजे तो यहाँ की चीजे अपने आप यह guy up हो जाएंगी देख सकते हैं आप यहाँ पर जो black color में highlight था वो कुछ भी दिखाई अब नहीं दे रहा है इसको फिर से वापिस लाने के लिए क्या करना होगा यहाँ पर इसको फिर से selection करना होगा और जाना होगा format sales पर जैसे ही format sales पर आएंगे तो यह three time जो semicolon दिख रहा है इसको आप अटा दीजिए और यहाँ से ok press करिए तो जैसे ok press करेंगे यह फिर display होने लगेगा अगर इसको आप two time semicolon press करेंगे two time करेंगे तो क्या यह guy up होगा नहीं two time semicolon press करने से यह guy up नहीं होगा क्योंकि axle three bar semicolon लगाने का मतलब यह समझता है कि यहाँ कुछ भी लिखा नहीं हुआ है ठीक है तो two time लगाने से यह guy up नहीं होगा यहाँ देखिए two bar semicolon लगाना है तो यह अभी मौझूद है तो आपको कितने बार semicolon लगाना है तीन बार लगाना है यहाँ पर यहाँ पर right click करेंगे और जाएंगे format sales पर format sales पर जाएंगे तो यह आ गए हम format sales पर और आ जाएंगे custom पर और यहाँ से general को हटा करके erase करके तीन बार semicolon बिना gap के आप लगा दीजिए और interface कीजिए तो यह जादू हो जाएगा यह सारी चीज़े कायब हो गई आप देख चेकते हैं उमीद करता हूँ यह बात आपको समझ में आई होगी वीडियो पसंद आया तो इसको share करें like करें हर चैनल को subscribe करें thank you for watching this video